आपको दूसरे देश में एंट्री के लिए वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत के कई ऐसे शहर हैं जहां आप बिना अनुमति या परमिट के नहीं जा सकते। भारत की जगहों के लिए ज़रूरी अनुमति को ilp यानी inner line permission कहा जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इन जगहों से अंतर्राष्ट्रीय सीमा गुजरती है। यही वजह है कि यह एंट्री से पहले परमिट की ज़रूरत आपको पड़ जाती है। आइए आज हम बताते हैं कि ऐसी जगह कौन-कौन सी है। सबसे पहली है लद्दाख। लद्दाख की कुछ ऐसी जगह हैं जो लाइन ऑफ कंट्रोल के पास हैं, इसलिए वहां जाने के लिए परमिट ज़रूरी है। इसके अलावा नुब्रा घाटी, सोमोरोरी झील, खारडुंगला पास भी है, जहां पर सभी को सिर्फ एक दिन का परमिट मिलता है। लद्दाख में देश और दुनिया भर से हर साल कई सारे सैलानी पहुंचते हैं। हर साल हज़ारों यात्री नागालैंड की खूबसूरत वादियों का दीदार करने पहुंचते हैं, लेकिन आपको कोहिमा, मोकोचुंग, वोखा, दीमापुर आदि जाने के लिए परमिट चाहिए होगा। यहाँ पाँच दिन का लाइसेंस पचास रुपये में मिल सकता है और तीस दिन का सौ रुपये में मिल जाता है। अगली है अरुणाचल प्रदेश। इस राज्य में कई जगह पर यात्रा करने के लिए परमिट की ज़रूरत पड़ती है। इसमें ईटानगर, tawang, रोइंग, पासीघाट, भालपुंगांग आदि शामिल हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये जगह भूटान, म्यांमार और चीन के बॉर्डर से लग जाती है और सुरक्षा की नज़र से काफ़ी संवेदनशील है। सोंगमो झील, गोइचला ट्रैक, नाथुला और ऐसी बहुत सारी जगह सिक्किम में भी हैं जहां पर आप बिना परमिट के नहीं जा सकते। इन जगह को जाने के लिए आपको inner line permit की ज़रूरत पड़ेगी। देश के उत्तर पूर्वी हिस्से का खूबसूरत शहर मणिपुर के दीदार करना भी आसान नहीं है। यहाँ जाने के लिए भी आपको inner line permit की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए आप अपने साथ पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और आधार कार्ड ज़रूर लेकर जाएं। एक शांत आइलैंड है जिसमें कुछ दिन बिताने के लिए यात्रियों को परमिट लेनी होती है। परमिट के लिए आपको नज़दीकी पुलिस स्टेशन से सर्टिफिकेट लेना होगा, साथ ही आपके कागजात की जांच भी की जाएगी। अगर परमिट मिल जाए तो लक्षद्वीप पहुंचने पर स्टेशन हाउस ऑफिसर के पास उसे जमा करा दें या इसके अलावा आप ऑनलाइन पर परमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस आइलैंड का नाम लक्षद्वीप है, ये हम आपको बता चुके हैं।